प्यारे छात्रों, आपके लिए हाई स्कूल का पंद्रहवां लेसन है हमारा पर्यावरण। आइए हम इसको एकदम डिटेल में देखेंगे। हाँ, क्या क्या चीज़ें हैं। पंद्रह लेसन है हमारा पर्यावरण। पर्यावरण होता क्या है? हमारे चारों तरफ का जो भी आवरण है, पृथ्वी को घेरने वाला जो आवरण है, वायुमंडल है, वायुमंडल में आने वाली वो सभी चीज़ें जो हैं, जैविक हों या अजैविक हों, ये सभी घटक मिलके क्या बनाते हैं? पर्यावरण। ठीक है, देखिएगा, पर्यावरण का मतलब वह सभी चीज़ें जो हमें घेरे रहती हैं, सभी जैविक एवं अजैविक घटक इसमें शामिल किए जाते हैं। जो घेरते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। जैविक व अजैविक घटकों के पारस्परिक मेल से पारितंत्र बनता। पारितंत्र अभी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। हाँ, ये थोड़ी सी हेडलाइंस हैं। एक पारितंत्र में जीव भोजन के लिए एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, जिससे आहार श्रृंखला व आहार जाल दोनों बनता है। आहार श्रृंखला और आहार जाल क्या होता है ये भी आपको डिटेल में बताया जाएगा। मनुष्य की गतिविधियों के कारण हमारे पर्यावरण में गिरावट आ रही है व समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, जैसे ओजोन परत का ह्रास व कचरे का निपटान। आजकल कचरे के निपटान अच्छे तरीके से न हो पाने से पर्यावरण में प्रदूषण बढ़ रहा है, ओजोन का ह्रास हो रहा है और पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है। ठीक है, और ये पूरा जो लेसन जो है आपका हाई स्कूल का, ये पूरा पर्यावरण पर ही आधारित है। तो हम पर्यावरण को, I mean environmental science को अच्छे से पढ़ेंगे। ये आपका एक लेसन है आपको पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के लिए, क्योंकि अब आप एक समाज के हिस्सा बनने वाले हैं। हाँ, तो पर्यावरण को आपको ध्यान में रखना है, कैसे उसको सुरक्षित रखा जाए, पर्यावरण को प्रदूषण से कैसे बचाया जाए, एक्चुअली में पर्यावरण कहाँ कहाँ है, हमारे दैनिक जीवन में पर्यावरण का क्या रोल है, ये सब कुछ आपको इसमें पढ़ाया जाएगा। पहली चीज़, पारितंत्र क्या है? पारितंत्र I mean eco system, definition क्या है इसकी? एक क्षेत्र के सभी जीव व अजैविक घटक मिलकर एक पारितंत्र का निर्माण करते हैं। इसलिए एक पारितंत्र जैविक व अजैविक घटक जैसे तापमान, वर्षा, वायु, मृदा आदि से मिलकर बनता है। इसमें क्या है? सभी जैविक व अजैविक, अजैविक घटक में क्या क्या है? जीव जंतु और पेड़ पौधे। ठीक है, जीव जंतु और पेड़ पौधे ये जैविक घटक हैं। तापमान, वर्षा, वायु, मृदा, धरातल की बनावट, तापमान, ये सब क्या हैं? अजैविक घटक हैं। पारितंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पारिस्थ-, पारि-, प्राकृतिक पारितंत्र और दूसरा मानव निर्मित। प्राकृतिक पारितंत्र में क्या है? जो प्रकृति में पहले से विद्यमान है, ठीक है, जैसे जंगल, सागर, झील, धरती की बनावट, ठीक है, और नदी, झील, झरने, ये सब क्या हैं? नदियाँ भी एक पारितंत्र हैं हमारी, ठीक है, जलीय पारितंत्र है, कुछ धरातलीय हैं, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं? प्राकृतिक पारितंत्र हैं जहाँ जीव जंतु रहते हैं, ठीक है। दूसरा है मानव निर्मित पारितंत्र। जो पारितंत्र मानव ने निर्मित किए हैं उन्हें मानव निर्मित पारितंत्र कहते हैं। जैसे खेत, खेत हमने बनाए हैं, छोटे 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 तालाब हमने बनाए हैं, बगीचे हमने बनाए हैं, जहाँ जलाशयों में जलीय जीव, जलीय जीव, खेतों में टिड्डे, कीड़े मकोड़े, केचुए, ये सब रहते हैं हमारे खेतों में। बागीचों में छोटे मोटी चिड़िया, चिड़िया हो गई, मेढक हो गए, और जो जो बगीचों में रहने वाले जीव हैं वो सब, गिलहरियाँ हो गई, ये सब हमारे बागीचों में रहती हैं। तो ये मानव द्वारा निर्मित पारितंत्र है। तो टोटल पूरे पारितंत्र को हम दो भागों में बांट लेते हैं, एक प्राकृतिक और दूसरा मानव निर्मित। अब पारितंत्र को जैविक और अजैविक घटक के आधार पर अगर हम विभाजित करें तो दो भागों में बांटते हैं, एक अजैविक घटक और दूसरा जैविक घटक। पारितंत्र के दो घटक होते हैं। अजैविक में हवा, जल, भूमि, जो भी निर्जीव चीज़ें हैं, इस पर्यावरण की जो भी निर्जीव चीज़ें हैं वो सभी पारितंत्र के अजैविक घटक के रूप में स्वीकार की गई हैं। दूसरे हैं पौधे और जानवर। पौधे और जानवर ये सब क्या हैं? ये दोनों जो है जैविक घटक हैं। दो ही चीज़ें हैं, सभी जीवित जंतुओं की दो ही कैटेगरी बनाई गई है, या तो वो पौधे हो सकते हैं और या तो वो जानवर होंगे, ठीक है। अब इन पौधे और जानवरों को हम पुनः अगली कैटेगरी में डिवाइड कर लेते हैं। एक हो गया आपका उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता और तीसरा अपघटक। इसमें मुख्य हैं उत्पादक और उपभोक्ता, तीसरा हमारा आता है अपघटक। उत्पादक क्या हैं? सिर्फ पेड़ पौधे ही जो क्या हैं कि उत्पादक हैं, ठीक है, पेड़ पौधे ही बस क्या हैं, उत्पादक हैं। दूसरे हैं उपभोक्ता, तीसरे हैं अपघटक। अब अब पहले हम उत्पादक को और अपघटक को देखते हैं। उत्पादक क्या हैं? जो भी हरे पेड़ पौधे हैं वो क्या हैं? उत्पादक हैं, ठीक है। और चौ तीसरा जो है अपघटक, जो तीसरा हमारा अपघटक है, ये अपघटक क्या करता है? अपघटक जो है सड़े गले मृत पदार्थों को पुनः जैविक घटक से अजैविक घटक में बदलने का काम करता है। जो भी मृत जीव जंतु पेड़ पौधे सड़े गले पदार्थ होते हैं उनको ये पुनः खनिजों में परिवर्तित करके मृदा में निर्जीव या अजैविक घटक में तोड़ देता है। बीच वाला जो उपभोक्ता बचा हुआ हमारा, उपभोक्ता को हम तीन भागों में बांट लेते हैं मुख्य रूप से। एक हमारा परजीवी भी है इसमें, ठीक है। मुख्य रूप से जो हम बांटते हैं, पहला है शाकाहारी। ऐसे जीव जंतु जो केवल पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं उनको हम शाकाहारी कहते हैं। और ये जो उत्पादक है ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो वो सिर्फ हरे पेड़ पौधे हैं। उपभोक्ता क्या है, वो हरे पेड़ पौधों से अपना भोजन लेते हैं या किसी जीव दू, दूसरे जीव पर निर्भर रहते हैं, ठीक है।
जैसे मनुष्य है, ये भी किसी जीव पर निर्भर होता है। हिरन, गाय, भैंस, बकरी, या तो डायरेक्टली वो पौधों पर डिपेंडेंट होते हैं या इनडायरेक्टली वो पौधे खाने वाले जीवों पर निर्भर रहते हैं, वो पौधे खाने वाले जीवों से मांस खा लेते हैं, या कुछ जीव ऐसे हैं जो दोनों खाते हैं। तो शाकाहारी वाले जो हैं ये सिर्फ हरे पेड़ पौधे खाते हैं, मांसाहारी वाले सिर्फ मांस को खाते हैं, और सर्वाहारी जीव ऐसे हैं जो मांस और हरे पेड़ पौधे दोनों को खाते हैं। परजीवी क्या हैं? ये ऐसे जीव होते हैं जो मृत पदार्थों पर निर्भर होते हैं, आई मीन डिकम्पोजर्स हैं। ये किसी ऐसे जीव के साथ रहेंगे कि उससे ये अपना भोजन लेते रहते हैं, ठीक है, और उनको नुकसान भी पहुंचाते हैं। एक सामंजस्य बनाकर ये रहते हैं। जैसे मनुष्यों के शरीर पे लगने वाले जुए हो गए, या हमारी आंतों में पाया जाने वाला एंटामीबा हिस्टोलिटिका हो गया, या टेपवर्म हो गया, ठीक है, ये सभी क्या हैं? परजीवी हैं। ये दूसरे जीव से अपना पोषण चूस लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गए हमारे परजीवी जीव। आगे आइए देखें डिफिनेशन क्या है। अजैविक घटक, सभी निर्जीव घटक जैसे हवा, पानी, भूमि, प्रकाश और तापमान आदि मिलकर अजैविक घटक बनाते हैं। मैंने आपको पहले ही बोला कि जितनी भी मृत चीज़ें हैं जो सजीव नहीं हैं वो सभी क्या हैं? अजैविक घटक कहलाएंगी। दूसरा क्या है? अजैविक घटक, सभी जीव घटक जैसे पौधे, जानवर, सूक्ष्मजीव, फफूंद आदि मिलकर जैविक घटक बनाते हैं। आहार के आधार पर जीवों को कैटेगराइज किया गया तो पहला हमने बनाया उत्पादक। सभी हरे पौधे, नील हरित शैवाल अपना भोजन अकार्बनिक अकार्बनिक पदार्थों से सूर्य की रोशनी का प्रयोग करके बनाते हैं। सूर्य की रोशनी में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा हरे पेड़ पौधे और नील हरित शैवाल और कुछ कीमो कीमो वाले होते हैं जो रसायनों का प्रयोग करके अपना भोजन लेते हैं, ठीक है। दूसरे आते हैं आपके उपभोक्ता। उपभोक्ता ऐसे जीव जो अपने निर्वाह के लिए परोक्ष या अपरोक्ष रूप से उत्पादकों पर निर्भर रहते हैं, वो उपभोक्ता कहलाते हैं। उपभोक्ताओं की तीन कैटेगरी यहाँ मुख्य हैं, चौथा परजीवी है। पहला क्या है? शाकाहारी। पौधे व पत्ते खाने वाले जीव, बकरी, हिरन, ये सब क्या हैं? शाकाहारी हैं। दूसरा मांसाहारी, मांस खाने वाले जैसे शेर और मगरमच्छ जो सिर्फ मांस खाते हों। सर्वाहारी, पौधे व मांस दोनों को खाने वाले, कौवा, मनुष्य, बकरी, बकरी नहीं सॉरी, बिल्ली, बिल्ली, कुत्ता, ये सब क्या हैं? सर्वाहारी। दूध भी पियेंगे, मांस भी खा लेंगे। अगला आपका आता है परजीवी। परजीवी दूसरे जीव के शरीर पर निर्भर रहता है, जैसे जू, अमरबेल और जोंक, ये सब क्या हैं? परजीवी जीव होते हैं। अगला है आपका अपघटक। अपघटक मुख्य है। ये जो है कि फफूंद और जीवाणु जो होते हैं, ये मरे हुए जीव व पौधों के जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में विघटित कर देते हैं। इस प्रकार अपघटक स्रोतों की भरपाई में मदद करते हैं। ये उनको वापस पुनः मृदा में खनिजों के रूप में तोड़कर मिला देते हैं। अच्छा, जो भोजन करते हैं जीव, उनकी एक श्रृंखला होती है। एक जीव दूसरे जीव को खाता है। जैसे उत्पादक है वो भोजन बनाएगा तो उसको प्राथमिक उपभोक्ता खा लेता है। प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता खाते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता को तृतीयक उपभोक्ता खाते हैं। तो एक चैन बन जाती है, एक श्रृंखला बन जाती है। तो दो प्रकार की विधियाँ हैं भोजन के आधार पर जो उनकी चैन है, कौन सा जीव किस जीव को खाता है। तो दो तरह की चीज़ें बनती हैं, एक आहार श्रृंखला बनेगा और दूसरा एक आहार जाल बनता है। आहार जाल बनता है, अभी नीचे देखा जाएगा, ठीक है, आहार जाल बनता है। अब आहार श्रृंखला क्या है? आहार श्रृंखला एक ऐसी श्रृंखला है जिसमें एक जीव दूसरे जीव को भोजन के रूप में लेते हैं। जैसे घास होगा, घास को हिरण खाएगा, हिरण को शेर खाएगा। ये एक तरह की चैन बन गई जिसको हम आहार श्रृंखला कहेंगे, ठीक है। एक आहार श्रृंखला में उन जैविक घटकों को जिनमें ऊर्जा का स्थानांतरण होता है उसको पोषी स्तर कहते हैं। जैसे प्रथम पोषी स्तर, द्वितीय पोषी स्तर, तृतीय पोषी स्तर, उच्च पोषी स्तर, ठीक है, इस तरह से। एक आहार श्रृंखला में ऊर्जा का स्थानांतरण एक दिशा में होता है, नीचे से ऊपर की ओर। हरे पौधे सूर्य की ऊर्जा का सिर्फ एक परसेंट भाग जो कि उनके पत्तियों पर पड़ता है उसी का अवशोषण करके ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं। टेन परसेंट ला क्या है? एक ऊर्जा स्तर से अगले ऊर्जा स्तर में सिर्फ दस परसेंट एनर्जी का ही ट्रांसफर होता है। एक पोषी स्तर में जितनी ऊर्जा बनी उसका दस परसेंट ऊर्जा ही द्वितीयक ऊर्जा स्तर में जाएगा, फिर उसका दस परसेंट तृतीयक ऊर्जा स्तर में जाएगा। ऐसे जैव क्रियाओं में इतनी ही मात्रा में ऊर्जा उपयोग में आ पाती है, इसी को हम टेन परसेंट का ला कहते हैं, ठीक है। जैसे हरे पेड़ पौधों ने सौ किलो सौ किलो कैलोरी ऊर्जा बनाई तो जो घास को खाने वाले जीव हैं उनको सिर्फ दस परसेंट मिलेगा। अब उस दस परसेंट एनर्जी का सौ है तो दस परसेंट दस मिला, उसी दस परसेंट एनर्जी को अगले ऊर्जा स्तर वाले लेंगे तो उनको एक एक परसेंट मिलेगा, ठीक है। मतलब दस का दस परसेंट एक मिलेगा, एक किलो कैलोरी ऊर्जा मिलेगी। अगला है, उपभोक्ता के अगले स्तर के लिए ऊर्जा की बहुत ही कम मात्रा उपलब्ध हो पाती है, अतः आहार श्रृंखला में सामान्यतः तीन अथवा चार चरण ही होते हैं। इस तरह का एक पिरामिड बनता है, ऊर्जा स्तर का पिरामिड हमेशा इस तरह का बनता है, नीचे एनर्जी ज़्यादा होती है, फिर ऊपर उससे कम, फिर ऊपर उससे कम, फिर सबसे ऊपर सबसे कम हो जाती है, ठीक है।
<coughs> सॉरी, देखिए ये ऊर्जा का पिरामिड है। हमने यहाँ लिया 1000 किलो कैलोरी, उसका 10% 100 किलो कैलोरी, फिर 10 किलो कैलोरी, फिर 1 किलो कैलोरी। तो हमेशा ऊर्जा स्तर का जो बहाव है वो हमेशा सीधा पिरामिड बनता है। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऊर्जा का पिरामिड सीधा होता है कि उल्टा होता है, ठीक है। ये नीचे उत्पादक हैं, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, इस तरह का साइकिल चलता रहता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है जैव संवर्धन। आहार श्रृंखला में हानिकारक रसायनों की मात्रा में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में जाने पर वृद्धि होती है, इसे जैव संवर्धन कहते हैं। ऐसे रसायनों की सबसे अधिक मात्रा मानव शरीर में होती है। आप जानते हैं कि जो भी हम खरपतवार नाशक डीडीटी या फिर कोई भी मेडिसिन फर्टिलाइजर्स यूज करते हैं जो वो प्रथम पोषी स्तर में कम पहुंचेगा, अगले पोषी स्तर में उसकी मात्रा वृद्धि हो जाएगी और वो अगले पोषी स्तर में ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में ट्रांसफ़र होगा। इसीलिए इंडिया में डीडीटी को बंद कर दिया गया, क्योंकि डीडीटी ऐसी मेडिसिन थी जो खरपतवार नाशक के रूप में उपयोग की जाती थी और इसके सेवन से चूहे खाने वाले चील और कौवे, चील और जो बाज होते थे वो एक्सपायर कर जाते थे। इतना खतरनाक रसायन हुआ करता था। इसे जैव संवर्धन, जैव संवर्धन का मतलब एक पोषी स्तर में अगर कोई हानिकारक पदार्थ है तो वो अगले पोषी स्तर तक जाते जाते क्या होता है, उसकी मात्रा में वृद्धि हो जाती है और उच्च पोषी स्तर तक पहुंचने पर वो विनाशकारी सिद्ध होता है, जानलेवा सिद्ध होता है, ठीक है। अगला टॉपिक है आपका आहार जाल। आहार जाल देखिए ऊपर आहार श्रृंखला पढ़ा आपने, एक जीव दूसरे जीव को खाते हैं और इस तरह से एक चैन बन जाती है जिसको हम आहार श्रृंखला कहते हैं। यहाँ है फूड वेब, फूड वेब आहार जाल, फूड वेब बनाते हैं, आहार जाल कहा जाता है इसको। आहार श्रृंखलाएं आपस में प्राकृतिक रूप से जुड़ी होती हैं जो एक जाल का रूप धारण, कई सारी श्रृंखलाओं को आपस में मिला दिया जाए तो क्या बन जाएगा, उसे हम आहार जाल कहेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ कौन सा जीव किस किस को खा रहे हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पौधा है, पौधा खरगोश को, खरगोश पौधे को खाएगा, खरगोश को लोमड़ी खा लेगी, पौधे को चूहा भी खा सकता है, पौधे को तिलचट्टा भी खा सकता है। इस तिलचट्टे को मेढक, मेढक को सांप, चूहे को चिल, ये सब आपस में एक दूसरे को खाते हैं, इसलिए यहाँ एक जाल जैसी संरचना बनती है, इसे ही हम आहार जाल कहते हैं। अब आते हैं पर्यावरण की समस्याओं पे। पर्यावरण में बदलाव हमें प्रभावित करता है, हमारी गतिविधियाँ भी पर्यावरण को प्रभावित, हम लोग जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, प्रदूषण बढ़ा रहे हैं, ये भी पर्यावरण को प्रभावित करते हैं, इससे पर्यावरण और प्रदूषित हो रहा है, हमारे पर्यावरण में धीरे धीरे गिरावट आ रही है, जिससे पर्यावरण की समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। प्रदूषण, वनों की कटाई, हाँ, आग लग जाना, खरपतवार को जलाना, फसलों के अवशेषों को जलाना। दिल्ली में प्रदूषण सबसे ज़्यादा हो चुका है इस समय, हाँ, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड एरिया अगर इस समय कोई है तो वो हमारा देश की, हमारे देश की कैपिटल दिल्ली है। तो ये प्रदूषण को कैसे कम किया जाए और क्या-क्या हानियाँ हो रही हैं, अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगाइएगा ओजोन परत में, ठीक है। लॉकडाउन के टाइम ओजोन परत पूरी तरह रिपेयर हो चुका था, बट जब से ये ओपन हुआ है, सब कुछ नॉर्मलाइज हुआ है, तब से क्या हुआ, ओजोन में बहुत बड़ा छेद हो चुका है। ओजोन परत पृथ्वी के चारों ओर एक रक्षात्मक आवरण है जो कि सूर्य के हानिकारक पराबैंगनी प्रकाश को अवशोषित कर लेता है। यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं सूरज से, जो बहुत ही खतरनाक होती हैं कैंसर और स्किन की प्रॉब्लम के लिए। इस प्रकार से यह जीवों की स्वास्थ्य संबंधी हानियाँ जैसे त्वचा कैंसर, मोतियाबिंद, कमजोर प्रतिरक्षा तंत्र, पौधों का नाश आदि से रक्षा करती है। ये जो ओजोन परत है हमको इन चीज़ों से बचाती है, बट लेकिन इसमें जब छेद हो जाएगा तो सूरज की किरण सीधे धरती पर पड़ेगी, तो वहाँ रहने वाले या आसपास के लोगों में इस तरह की समस्याएँ देखने को मिल सकती हैं। मुख्य रूप से ओजोन परत समताप मंडल में पाया जाता है। पृथ्वी के ऊपर जो वायुमंडल है उसे कई भागों में बांटा बांटा गया है। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, मध्य मंडल, ये सभी क्या हैं, पृथ्वी के ऊपर पाए जाने वाले मंडल हैं। वायुमंडल के कई सारे भाग हैं, जिसमें से जो समताप मंडल है उसमें ओजोन परत पाया जाता है। ओजोन को हम किससे डिनोट करते हैं, ओ थ्री से। इसको नापने की इकाई क्या होती है बेटा, डॉबसन। ओजोन परत की मोटाई को नापने की इकाई होती है डॉबसन, ठीक है, डॉबसन, ध्यान रखिएगा। तो ये जो धीरे धीरे इसकी मोटाई पतली हो जाती है। ओजोन क्या है, गैसों की एक परत है। ओजोन गैस का एक परत होता है, ठीक है, जो समताप मंडल में पाया जाता है और ये हमारे वायुमंडल का हिस्सा है। जमीनी स्तर पर ओजोन का बनना एक घातक जहर होता है, जो गाड़ियों से निकलने वाले धुएं होते हैं, ये जो है आपस में पृथ्वी के निम्न सतह में ही थोड़ी सी ऊंचाई पे ओजोन परत बना लेते हैं, जो सांस लेने में कठिनाई उत्पन्न करता है। आगे देखें क्या है, ओजोन का निर्माण कैसे होता है। ओजोन का निर्माण, ओजोन का निर्माण, ओजोन का निर्माण कैसे होगा। ओ टू है, एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल और मिल गया, ठीक है, तो वो क्या बन गया, ओ थ्री बन जाएगा। यहाँ दो हैं, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन, ये ओ टू बनाते। कोई भी परमाणु स्वतंत्र अवस्था में अकेले नहीं रहता, वो किसी न किसी परमाणु के साथ क्या करता है, बंध बनाता है। तो ऑक्सीजन हमेशा अपने ही एटम के साथ बंध बना लेता है यदि दूसरा एटम नहीं है तो। ये ओ टू अणु के रूप में होता है, ठीक है। अब यही ऑक्सीजन किसी एक अन्य ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ले तो ओजोन का निर्माण होता है। ओजोन परत का ह्रास कैसे हुआ?
ओजोन परत का ह्रास। उन्नीस सौ पचासी में पहली बार अंटार्कटिका में ओजोन परत की मोटाई में कमी देखी गई, जिसे ओजोन छिद्र के नाम से जाना जाता है। ओजोन की मात्रा में इस तीव्रता से गिरावट का मुख्य कारक मानव संश्लेषित रसायन क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में सीएफसी कहा गया है, अभी इसका उपयोग बंद कर दिया गया है। उस समय इसका उपयोग शीतलन और अग्निशमन, आग बुझाने वाले यंत्रों में और फ्रीजर टाइप के अंदर, फ्रीज व्रीज में ठंडा करने वाले एसी में, मशीनों में यूज किया जाता था, जिसको हम शीतलन कहते हैं, और अग्निशमन आग बुझाने वाले यंत्रों में प्रयोग किया जाता था, जिससे क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस निकलती थी। यही गैस ओजोन परत में छेद बनाने का सबसे मुख्य कारण रहा है। उन्नीस सौ सतासी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी में सर्वानुमति बनी कि सीएफसी के उत्पादन को उन्नीस सौ छियासी के स्तर पर ही सीमित रखा जाए। इस समझौते को हम क्योटो प्रोटोकॉल भी कहते हैं। ठीक है, यहाँ एक विश्व स्तरीय बैठक हुई जिसमें सभी देशों ने ये जो है कि प्रस्तावित किया कि हम सीएफसी गैस का उपयोग कम करेंगे, बंद कर देंगे। अभी आज के समय में इस गैस का उपयोग नहीं किया जाता। अगला पॉइंट है आपका कचरे का प्रबंधन करना। जो भी कचरा निकलता है हमारे दैनिक जीवन में, उसका प्रबंधन कैसे करते हैं हम लोग? प्रबंधन कैसे करते हैं? नदियों में बहा देंगे, फेंक देंगे इधर उधर, सड़कों के किनारे फेंक देंगे। लेकिन नगर निगम की ये जिम्मेदारी है कि वो कचरे का निपटान कैसे करवाएंगे। लोग भी जागरूक हो रहे हैं धीरे धीरे, कचरे का प्रबंधन कैसे करना है उनको पता है। ठीक है, नीला नीला पॉलीथीन, लाल पॉलीथीन, हरा पॉलीथीन, कई तरह का पॉलीथीन आता है जिसमें गीला कचरा अलग, सूखा कचरा अलग, ये सब रखे जाते हैं। उसके कई सारे नियम हैं। आइए आपको कचरा प्रबंधन बताता हूँ मैं। कचरा प्रबंधन आज के समय में अपशिष्ट निपटान एक मुख्य समस्या है जो कि हमारे पर्यावरण को प्रभावित करती है। हमारी जीवन शैली के कारण बहुत बड़ी मात्रा में कचरा इकट्ठा हो जाता है। कचरे के निम्न पदार्थ होते हैं। जैव निम्नीकरण पदार्थ। कचरे में कई तरह का कचरा, कुछ खतरनाक कचरे होते हैं जो जिनका निपटान घरों में नहीं हो सकता। कुछ ऐसे कचरे हैं जिनका निपटान ऐसे फेंक दो, दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद वो नहीं दिखेंगे, वहाँ से उनका अपघटन हो चुका होता है। तो पहला जैव निम्नीकरण पदार्थ क्या है? फल, सब्जियों के छिलके, सूती कपड़ा, जूट, कागज आदि, ये क्या है? सूक्ष्म जीवों के द्वारा छोटे घटकों में बदले जा सकते हैं। इनको आसानी से जो है कि अपघटित किया जा सकता है, इसलिए इनको हम जैव निम्नीकरणीय पदार्थ कहते हैं। दूसरे हैं अजैव निम्नीकरण पदार्थ, ये बहुत खतरनाक होते हैं। पदार्थ जो सूक्ष्म जीवों के कारण अपने घटकों में परिवर्तित नहीं होते, जैसे प्लास्टिक, पॉलीथीन, संश्लेषित रेशे, धातु, रेडियो एक्टिव अपशिष्ट पदार्थ, ठीक है, सीसा, ये सब पदार्थ जो है कि प्रकृति में अपने आप विघटित नहीं हो पाते। सूक्ष्म जीवों और एंजाइम के कारण ये छोटे छोटे घटकों में बदलते हैं, लेकिन ये प्रक्रिया बहुत धीरे होती है। सभी पदार्थों का अपघटन भी नहीं हो पाता। ये प्रकृति में सालों, सौ सौ साल, दो दो सौ साल तक पड़े रह सकते हैं।
इसके बाद कचरा प्रबंधन की विधियाँ, अब ये तो हो नहीं पाएगा, जो जैव निम्नीकरण है वो इजीली हो जाएगा, जैव अनिम्नीकरण है तो ऐसे पदार्थों को प्रकृति में नहीं, मुक्त अवस्था में नहीं छोड़ना चाहिए, उनको किसी न किसी प्रोसेस से उनको दोबारा से क्या किया जा किया जा सकता है, निम्नीकरण किया जा सकता है। तो वो प्रोसेस क्या होगा, कचरा प्रबंधन की विधियाँ कौन कौन सी हो सकती हैं वो देखते हैं हम। पहला है जैव मात्रा संयंत्र। इसमें जैव निम्नीकरण संयंत्र होता है जो क्या करता है, कचरे को इसमें डाल दीजिए और उसको खाद के रूप में परिवर्तित किया जाए, सड़ा करके उस कचरे को सड़ा गला करके क्या कर लिया जाए, खाद बना लिया जाए, ठीक है। दूसरा है सीवेज उपचार तंत्र। पानी, पानी जो है, पानी के शुद्धता को बनाए रखने के लिए, अशुद्ध पानी को शुद्ध करने के लिए नाली के पानी को नदी में जाने से पहले इस तंत्र का संशोधित, तंत्र द्वारा संशोधित किया जाता है। सीवेज बना दिए जाते हैं जहाँ से कचरे को छान लिया जाता है और ऐसे कचरे जो तली में बैठने वाले हों उनको अलग कर लिया जाता है, जो कूड़ा कबाड़ हो उसमें पानी में निकाल लिया जाता है, फिर उस स्वच्छ जल को पानी में नदी में ले जा कर के छोड़ दिया जाता है। अब ऐसे पूरा कचरा वाला पानी नदी में डाल देंगे तो पूरा नदी ही प्रदूषित हो जाएगा, इसलिए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाए जाते हैं जहाँ जल को शुद्ध किया जाता है। अगला है कूड़ा भराव क्षेत्र। कचरा निचले क्षेत्रों में डाल दिया जाता है और दबा दिया जाता है। कुछ क्षेत्र ऐसे होते हैं जो बहुत ही निचले एरिए में हैं, ठीक है, उनको ऊंचा करने के लिए हम कूड़ों को नगर निगम वाले क्या करते हैं, शहर के बाहर ले जाके कूड़ा गड्ढे में भर देते हैं, ठीक है, जिससे वो एक ही जगह पर कूड़ा पड़ा रहेगा और प्रदूषण का चांसेस कम होगा। अगला है कंपोस्टिंग। जैविक कचरा कंपोस्ट गड्ढे में भरकर ढक दिया जाता है। मिट्टी के द्वारा तीन महीने में कचरा खाद में बदल जाता है। जो जैव निम्नीकरण वाले कचरे हैं इनको हम कंपोस्टिंग मेथड से खाद बना सकते हैं, जो कि हमारे लिए उपयोगी भी होगा और कचरा की, कचरे की सफाई भी हो जाएगी। अगला है पुनः चक्रण। पुनः चक्रण में क्या है, अजैव निम्नीकरण पदार्थ कचरा पुनः इस्तेमाल के लिए नए पदार्थों में बदल दिया जाता है। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ जो आसानी से सड़ने गलने लायक हों उनको रिसाइकिल किया जा सकता है, ठीक है। जैव निम्नीकरणीय को, सॉरी, अजैव निम्नीकरणीय है तो इनको ले जाएंगे, फिर वहाँ गलाएंगे, प्लास्टिक हुआ, कांच हुआ, ये सबको फिर ले जाएंगे फैक्ट्रीज में, वहाँ एक प्रोसेस के तहत इनको दोबारा से रिसाइकिल करके फिर मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। इनको तुरंत नष्ट नहीं किया जा सकता। अगला है पुनः उपयोग। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बार बार रिसाइकिल करके उपयोग की जा सकती हैं। एक पारंपरिक तरीका है। क्या है ये? एक पारंपरिक तरीका है। इसमें वस्तु का पुनः पुनः बार बार इस्तेमाल करके जो है कि इसको नष्ट होने से बचा लिया जाता है और इसको बार बार उपयोग करके हम इसको उपयोगी भी बनाए रख सकते हैं। जैसे अखबार से लिफाफे बनाना, अखबार से लिफाफा बना लिया, कागज़ जो भी होता है फिर रिसाइकिल हो जाता है। कागज़ क्या है, फैक्ट्रियों में ले जाके इनको दोबारा पुनः कागज़ बनाया जा सकता है। तो ये कुछ मेथड्स हैं जिनसे हम कचरा प्रबंधन कर सकते हैं। जैव मात्रा संयंत्र हो गया, जैव मात्रा संयंत्र हो गया, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हो गया, कूड़ा भराव क्षेत्र, कूड़े निचले क्षेत्रों को कूड़े से भर दिया जाए, उनको ढक दिया जाए, कंपोस्टिंग मेथड हो गया, पुनः चक्रण और पुनः उपयोग, ये मुख्य विधियाँ हैं जिससे हम कचरा कचरे और कचरे का निपटान भी कर सकते हैं और पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचा भी सकते हैं। तो आपको उम्मीद करता हूँ कि जानकारी अच्छी लगी होगी। और ये पूरा हाई स्कूल का सिलेबस था जिसको आ, शायद हमारा पर्यावरण के नाम से ये लेसन है, ठीक है। अलग-अलग किताबों में नाम अलग-अलग हो सकते हैं, बट एनसीईआरटी के सिलेबस से देखा जाए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था। आपके भविष्य में आने वाले पर्यावरण या अन्य एग्जाम्स में भी ये सहायक होगा। तो कृपया इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। पिछले वीडियो पे आपका प्यार बहुत अच्छा मिला था, ठीक है।